Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बीम्स के बारे में। हम जानेंगे कि एच बीम और आई बीम ये दोनों क्या होते हैं, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, किस जगह पर इन्हें यूज़ किया जाता है और किस लिए यूज़ किया जाता है। विजुअली देख करके हम कैसे पता करेंगे कि कौन सा आई बीम है और कौन सा एच बीम है। दोनों बिल्कुल एक ही तरह दिखते हैं, तो हम देख करके कैसे पता करेंगे कि ये आई बीम है कि एच बीम है। इस वीडियो को देखने के बाद ये कन्फ्यूज़न जो है वो भी आपकी क्लियर हो जाएगी। आप आसानी से पहचान पाएंगे कि ये आई बीम है या फिर एच बीम है। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
नौ सौ तीस।
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बीम के बेसिक्स को समझते हैं, है ना, बेसिक टर्म्स को समझते हैं। तो देखिए, जो ऊपर वाला हिस्सा है ये होता है इसका टॉप फ्लेंज, है ना, फ्लेंज है, ये टॉप फ्लेंज है। नीचे वाला हिस्सा वैसे ही बॉटम फ्लेंज है, यानी कि ये दोनों फ्लेंज हैं। जबकि जो सेंटर में है बीच में ये, ये है इसका वेब, इसे वेब कहा जाता है और इसे सेंट्रल वेब भी कहा जाता है। इसकी जो थिकनेस है उसे वो होगी वेब थिकनेस, और ऊपर और नीचे की जो फ्लेंज की थिकनेस होती है उसे फ्लेंज थिकनेस कहा जाता है। और ठीक उसी तरह इसके विड्थ को फ्लेंज विड्थ कहा जाता है, और जबकि वेब के हाइट को वेब लेंथ कहा जाता है या फिर वेब हाइट कहा जाता है। तो सबसे पहले अब हम ये समझते हैं कि विजुअली देख के हम कैसे पहचान पाएंगे, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये एच बीम है या फिर आई बीम है। तो इसका सबसे आसान तरीका है आपको क्रॉस सेक्शन को देखना है बीम के। जैसे कि लेफ्ट हैंड साइड वाला जो बीम है इसका आप देख सकते हैं एज जो है वो टेपर्ड है, अंदर साइड से आप देख सकते हैं दोनों ही फ्लेंज जो है अंदर साइड से देखिए वो टेपर्ड गए हुए हैं और आई शेप का फॉर्मेशन हो रहा है, है ना। जबकि ये हो गया आपका आई बीम। जबकि राइट साइड वाले इमेज को अगर हम देखते हैं तो ये है आपका एच बीम, है ना। इसके जो एजेस हैं वो फ्लैट है, आप देख सकते हैं बिल्कुल पैरेलल है और फ्लैट है। जो फ्लेंज है वो पूरा पैरेलल है, जबकि यहाँ पर इसका फ्लेंज जो है वो थोड़ा सा टेपर्ड होता है आई बीम में। तो इससे आप डायरेक्टली पता कर सकते हैं कि ये आई बीम है या फिर एच बीम है। आई बीम होगा तो टेपर्ड एज होंगे।
इसके अलावा आप इसके साइज से भी इसको पहचान सकते हैं। जैसे कि जो एच बीम्स होते हैं उसका हाइट और विड्थ ऑलमोस्ट जो है वो सेम ही होता है। जैसे कि 100 mm बाय 100 mm के साइज का आएगा, 125 mm by 125, 150 mm by 150 mm, 200 mm by 200 mm। तो यहाँ पे जैसे कि 200 mm बाय 200 mm है तो इसका जो फ्लेंज का विड्थ है वो 200 mm है और इसका वेब का जो लेंथ है वो भी 200 mm है। यानी कि आप डायरेक्ट मेज़र कर सकते हैं फ्लेंज का विड्थ कितना है, वेब का हाइट कितना है। अगर दोनों एक जैसा आ रहा है तो ये आपका एच बीम हो गया है। जबकि अगर हम आई बीम के साइज की बात करें तो वो कुछ इस तरह से साइज में आते हैं, 100 mm by 50 mm, 150 mm by 75 mm, 200 mm by 100 mm, है ना। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए 200 बाय 100 mm का आपका आई बीम है, तो यहाँ पे जो 200 mm होगा वो वेब का हाइट होगा, जबकि 100 mm जो होगा वो टॉप और बॉटम फ्लेंज का विड्थ होगा। तो इसमें क्या होता है, आई बीम में मोस्टली वेब का हाइट जो होता है वो डबल होता है आपके फ्लेंज के विड्थ से। तो क्योंकि इसके क्रॉस सेक्शंस की वजह से जो एच बीम होता है और इसके शेप की वजह से इसका सेंट्रल वेब जो होता है वो ज़्यादा चौड़ा भी होता है, जिसकी वजह से क्या होता है एच बीम ज़्यादा लोड को बियर कर सकता है as compare to I beam. और यही रीजंस हैं कि जहाँ पर हैवी कंस्ट्रक्शंस होते हैं, बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स का कंस्ट्रक्शन होता है, वहाँ पर एच बीम को यूज़ किया जाता है in place of I beams. जबकि आई बीम को ऐसे जगह पर यूज़ किया जाता है जहाँ पर लाइट लोड्स होते हैं या फिर मीडियम लोड जो है वो एप्लीकेबल होते हैं। जो एच बीम्स होते हैं वो जनरली ज़्यादा हैवी होते हैं as compare to I beam. Web centre यानी कि इसका जो सेंटर वेब होता है एच बीम का वो ज़्यादा थिक होता है, जिसकी वजह से वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं। जबकि आई बीम्स में क्या होता है, उसका जो सेंट्रल वेब होता है वो कम थिकर होता है, यानी कि लेस थिक होता है as compare to H beam के सेंट्रल वेब के, जिसकी वजह से ये कम लोड रिसीव कर सकते हैं as compare to H beams. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। तो ये वीडियो थी हमारी एच बीम और आई बीम के ऊपर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।